अगर आपका बच्चा छः महीने का है या फिर उससे बड़ा है और आप बच्चे के साथ ट्रैवल करते हैं, कहीं घूमने जा रहे हैं या फिर किसी रिलेटिव के यहाँ जा रहे हैं, तो उस केस में बच्चे कई बार जो है चिड़चिड़े हो जाते हैं। हमें समझ में नहीं आता कि छोटे बच्चों के साथ कैसे ट्रैवल किया जाए, क्या-क्या चीज़ें हमें रखनी चाहिए। तो आज के इस वीडियो में मैं आपको कुछ ऐसी ट्रैवलिंग टिप्स बताऊंगी जो कि आप अपने बच्चों के साथ अगर उनको फॉलो करेंगे तो आप अपने उस ट्रैवल को जो है आसान बना सकते हैं और बच्चा भी अच्छे से एंजॉय करेगा। तो फ्रेंड्स, अगर आप कार से ट्रैवल करते हैं तो कार में भी बच्चों के लिए ट्रैवलिंग को आसान बनाने के लिए car seat का इस्तेमाल किया जा सकता है। और आज मैं आपको एक ऐसी ही car seat के बारे में बताने वाली हूँ और वो car seat है LuvLap Galaxy convertible car seat. तो चलिए अब टिप्स की बात करते हैं। नंबर वन कि आपको बेबी के सारे जो एसेंशियल्स हैं, बेबी से जुड़ी हुई सारी चीज़ें अपने साथ रखनी चाहिए, जैसे कि बच्चे के डायपर आपको रखने हैं, कुछ वाइप्स रख लीजिए ताकि बच्चा अगर थोड़ा बहुत गंदा करता है तो क्लीन कर पाएँ। बच्चे के लिए एक ड्राई शीट रखें अगर बच्चे का डायपर चेंज करना है उसके लिए, कुछ पॉली बैग रखिए एक्स्ट्रा, बच्चे के लिए एक बाउल और स्पून वगैरह रखिए बच्चे को अगर कुछ खिलाना पड़ जाए तो। वाटर बॉटल रखिए, वाटर बॉटल को पहले से ही घर से सैनिटाइज़ करके लाएं ताकि आपको बार-बार साफ़ करने की प्रॉब्लम ना हो। और बच्चों को फॉर्मूला मिल्क पिलाते हैं तो बच्चे के लिए फॉर्मूला मिल्क भी लेकर चले। तो ये सारी चीज़ें आप रख लीजिए और साथ में बच्चे के लिए मेडिसिन रखना बिल्कुल भी मत भूलिएगा, जो भी ज़रूरी मेडिसिन आपके डॉक्टर ने बच्चे के लिए बताई हैं। नेक्स्ट ये ध्यान रखें कि ट्रैवलिंग के टाइम पर भी बच्चे को थोड़ी थोड़ी देर में आप पानी पिलाते रहें, थोड़ा थोड़ा लिक्विड्स देते रहें ताकि बच्चे को डिहाइड्रेशन की प्रॉब्लम ना हो। नंबर थ्री, कोशिश करें कि ट्रैवलिंग करते वक्त ज़्यादा झटके ना आएँ। आप चाहे बस में ट्रैवल कर रहे हैं या कार में भी ट्रैवल कर रहे हैं तो कोशिश कीजिए कि आप थोड़ा आगे की सीट पर बैठें ताकि बच्चे को ज़्यादा झटके ना आएँ। झटके आने से बच्चे जो हैं चिड़चिड़े हो जाते हैं, बच्चों को वॉमिट की प्रॉब्लम हो जाती है। नंबर फोर, अपनी जर्नी को ब्रेक करें, लगातार ही चलते मत रहिए। अगर आपके पास कार है या फिर अपना कोई भी व्हीकल है तो कोशिश कीजिए थोड़ी थोड़ी देर में आप रुकते रहें ताकि बच्चे को कंफर्टेबल फील हो। ट्रैवलिंग के टाइम पर बच्चे बोर ना हो, फंसी हो जाते हैं, बहुत ज़्यादा रोने लग जाते हैं, परेशान हो जाते हैं, तो इसके लिए आप बच्चों के जो भी फेवरेट टॉयज़ हैं वो उनके साथ लेके जाइए। कुछ बोर्ड बुक्स वगैरह होती है, कलरफुल बुक्स होती हैं, वो लेके जाइए ताकि बच्चे जो हैं इसमें एंगेज रहें। अगर आप कार से ट्रैवल करते हैं तो देखिए कार से चाहे आप अकेले ट्रैवल कर रहे हैं चाहे फैमिली के साथ ट्रैवल कर रहे हैं, बच्चे का कंफर्ट भी देखना ज़रूरी है क्योंकि आप हमेशा बच्चे को गोदी में लेकर नहीं बैठ सकते हैं। और यहीं अगर बात करूं कि अगर आपको मान लीजिए अकेले ट्रैवल करना है, आप है और आपका बेबी है, तो आप बच्चे को कैसे मैनेज कर पाएंगे, तो इसके लिए सबसे अच्छा ऑप्शन होता है car seat. Car seat अगर आप कार की car seat जब आप कार में लगाते हैं तो बच्चा आसानी से बैठकर जो है अपनी जर्नी को एंजॉय करता है, आराम से उसमें सो भी सकता है। तो अगर हम car seat की बात कर रहे हैं तो अब जान लेते हैं LuvLap की गैलेक्सी convertible car seat के बारे में। तो देखिए ये जो LuvLap की गैलेक्सी convertible car seat है, इसको कन्वर्टेबल इसलिए बोला जा रहा है क्योंकि आप इसको रियर फेसिंग और फ्रंट फेसिंग दोनों ही तरीकों से यूज़ कर सकते हैं। रियर फेसिंग आपको कब करना है, जब आपका बच्चा जो है 10 किलो या फिर उससे छोटा है, और फ्रंट फेसिंग आपको यूज़ करना है जब आपका बच्चा 10 किलो से बड़ा हो गया और 18 किलो से कम का है।
ये जो car seat है ये सर्टिफाइड है यूरोपियन सेफ्टी स्टैंडर्ड के अकॉर्डिंग, तो ये आपके बच्चे के लिए टोटली सेफ है। इसमें 5 पॉइंट हार्नेस सिस्टम है जो कि सिक्योर करता है आपके बेबी के शोल्डर को, वेस्ट को और क्रॉच एरिया को। इस हार्नेस को सेट करना Parents के लिए भी आसान रहता है क्योंकि इसमें वन पुल हार्नेस सिस्टम है।
car seat में जो है रिक्लाइनिंग पोजीशन भी है, जैसे कि मान लीजिए आप चाहते हैं कि आपका बेबी सो गया है तो आप उसकी पोजीशन को चेंज करने के लिए आप इसको यहाँ से नीचे से प्रेस करेंगे और ये देखिए, इसके अलावा पूरा लटाना चाहता है तो ऐसे कर सकते हैं और बच्चे को बिठाना है तो बहुत ही आसानी से आप इसको सीधा भी कर सकते हैं।
हार्नेस को आप तीन डिफरेंट हाइट लेवल में एडजस्ट कर सकते हैं और ये आप कर सकते हैं अपने बेबी की एज और बेबी की फिजिक उसके वेट के अकॉर्डिंग। बात करें car seat के हेडरेस्ट की, तो हेडरेस्ट को भी आप तीन डिफरेंट हाइट लेवल तक एडजस्ट कर सकते हैं और ये आपके बेबी की हाइट पर डिपेंड करता है। अगर आपके बेबी की हाइट कम है तो आप उसको कम कर सकते हैं, ज़्यादा है तो हेडरेस्ट को आप थोड़ा ऊंचा कर सकते हैं। बात करें इस car seat के फैब्रिक के बारे में, तो इसका extra soft thick cushion body है और इसकी जो पैडेड सीट है वो भी एडजस्टेबल है, तो बच्चे के कंफर्ट का पूरा ध्यान रखा गया है। ये car seat बच्चे को चुभेगी नहीं। और car seat का जो कवर है इसको आप इजीली रिमूव कर सकते हैं और वॉश कर सकते हैं। कभी कभी बच्चा खाना गिरा देता है या फिर कुछ भी गंदा हो जाता है तो आप आसानी से इसको निकाल के क्लीन कर सकते हैं और इससे हाइजीन मेंटेन रहेगा। तो फ्रेंड्स, जो सारे मैंने टिप्स बताई हैं इनको फॉलो करके आप अपने ट्रैवलिंग टाइम को जो है आसान बना सकते हैं, बच्चे के साथ अच्छे से ट्रैवल कर सकते हैं। car seat देख रहे हैं बच्चों के लिए तो फिर आप ये LuvLap Galaxy convertible car seat देख सकते हैं। इसको अगर आप चेक करना चाहते हैं तो आप LuvLap या फिर अमेजोन के साइट पर जाकर चेक कर सकते हैं। इसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी दे दिया है। आई होप आपके लिए वीडियो हेल्पफुल रहा होगा। आगे भी ऐसी वीडियोस देखते रहने के लिए चैनल से जुड़े रहिएगा। Thank you for watching.